बरसात के दिन आने वाले थे। सब पक्षियों ने अपना अपना घर बना लिया था। मीनू चिड़िया ने भी अपना घर बना लिया था। उसको अपने घर में रंग करना था।
आज मैं अपने घर को रंग करके काफ़ी सुंदर बना दूँगी।
आज सभी पक्षी अपने घरों में रंग करने वाले हैं। कल मिट्ठू महाराज सभी का घर देखने आने वाले हैं। मैं बादल भैया के पास जाऊंगा और उनसे कहूंगा कि वो आकर बारिश कर दे ताकि सभी के घरों में लगे रंग खराब हो जाए। कल सुबह होते ही मैं अपना घर रंग कर दूंगा। जब मिट्ठू महाराज आएंगे तो सबसे ज़्यादा अच्छा घर उन्हें मेरा ही लगेगा।
ये सोचकर वो बादलों के पास जाता है। सभी पक्षियों ने अपना घर रंग कर दिया था।
मैंने अपना घर एकदम तैयार कर दिया है, बहुत सुंदर लग रहा है।
बादल भैया, बादल भैया, हम लोग पानी के लिए तड़प रहे हैं, आप चलकर हमारे यहाँ थोड़ा बारिश कर दीजिए कृपा करके। अच्छा ठीक है कालू कौवे, तुम चलो हम आते हैं। चलो भाई चलो, एक जंगल में आग लग गई है, हमें वहाँ पे बारिश करनी है, वहाँ आग बुझानी है। उस जंगल में कल जाके बारिश कर देना।
वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। कालू कौवे को इंतज़ार करते करते रात हो जाती है, लेकिन वो नहीं आते हैं और कालू कौवा सो जाता है। और सुबह होती है तो
कल बादल तो आया ही नहीं, चलो मैं भी अपना घर रंग कर देता हूँ, महाराज आने वाले हैं।
कालू कौवे ने भी अपना घर रंग कर दिया था।
लगता है आज का विजेता तो मैं ही बनूंगा। चलो भाई, आज कालू के यहाँ बारिश करनी है।
फिर कुछ देर बाद वहाँ बारिश होना शुरू हो जाता है। कालू ने अभी-अभी रंग किया था, इसलिए उसका घर एकदम खराब हो जाता है। मिट्ठू महाराज एक एक करके सबके घर देखने जाते हैं। फिर वो कालू के घर आते हैं और उसका घर देख के काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं।
कालू, तुमने अपना घर रंग नहीं किया? चलो मैं मीनू चिड़िया के घर जाता हूँ, मुझे तुम्हारा घर बिल्कुल पसंद नहीं आया।
मिट्ठू महाराज को मीनू चिड़िया का घर काफ़ी पसंद आता है। उसका घर सबसे ज़्यादा सुंदर था।
वाह वाह मीनू चिड़िया वाह, तुमने बहुत सुंदर घर बनाया है। इस साल के विजेता तुम हो मीनू चिड़िया।
फिर मिट्ठू महाराज तोहफे में मीनू चिड़िया को कंदम का खेत दे देते हैं और मीनू चिड़िया बहुत खुश होती है।